Hello friends, welcome to our channel. आज हम बनाने वाले sev tamatar nu shaak। इसे सेव टमाटर की सब्जी भी कहा जाता है। ये बहुत ही फेमस एक gujrati dish है जो खाने में बहुत ज़्यादा tasty बनती है और बहुत जल्दी से बनके तैयार होती है। आज मैं आपसे इसकी recipe शेयर कर रही हूँ। अगर आपको ये recipe पसंद आए तो प्लीज़ मेरे channel को लाइक और सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें। चलो हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये sev tamatar ki sabji हम चार से पाँच लोगों के लिए बना रहे हैं, जिसके लिए हमें चाहिए पाँच बड़ी प्याज, जिसे हमने इस प्रकार बारीक काट लिया है। फिर हमें चाहिए एक बड़ा टमाटर, जिसे भी हमने बारीक चॉप कर लिया है, और दो बड़े टमाटर जिसे हमने मिक्सर में से ऐसे ग्राइंड कर लिया है। फिर हमें चाहिए एक हरी मिर्ची, जिसे भी हमने बारीक चॉप कर लिया है, दो साबुत हरी मिर्ची, थोड़ा सा फ्रेश हरा धनिया जिसे हमने धो के ऐसे बारीक काट लिया है, एक इंच अदरक का टुकड़ा जिसे भी हमने ग्रेट कर लिया है, और आधा तेज पत्ता। मसालों में हमें चाहिए आधी छोटी चम्मच राई, आधी छोटी चम्मच जीरा, एक चौथाई हल्दी पाउडर, आधा छोटी चम्मच जीरा पाउडर, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच काश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर, नमक आपके टेस्ट वाइज, थोड़ा सा गरम मसाला और थोड़ी सी हींग। हींग से बहुत अच्छी खुशबू आती है और बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। हमने कुछ सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स भी लिया है जिससे सब्ज़ी बहुत ही tasty बनती है। उसके लिए चाहिए हमें एक कटोरी दूध और आधा कटोरी के आसपास बेसन। ये दोनों इंग्रेडिएंट्स को अगर हम सब्जी में मिक्स करेंगे तो सब्जी बहुत ही ज़्यादा tasty बनेगी। sev tamatar ki sabji में हमें चाहिए थोड़ी सी सेव, कोई भी प्रकार की सेव चलेगी पर वो थोड़ी सी मोटी हो। अब हमें गैस पे एक पैन रख के एक बड़ा चम्मच के आसपास तेल डालना है। तेल को अच्छे से गर्म करना है। जैसे ही तेल अच्छे से गर्म हो जाए उसमें आधा चम्मच राई डालें, आधा चम्मच जीरा डालें और थोड़ी सी हींग डालें और सभी को अच्छे से तड़का लेना है। और सभी को अच्छे से चलाने के बाद इसमें ग्रेट किया हुआ अदरक, कड़ी पत्ता और तेज पत्ता डालना है। इसके बाद हम जो बारीक प्याज चॉप करके रखे थे वो इसमें डालेंगे और प्याज को अच्छे से मिला के जब तक ये ब्राउन फ्राई न हो जाए तब तक इसको चलाएंगे। हमारी प्याज धीरे धीरे ब्राउन होना स्टार्ट हो गई है और प्याज के आसपास तेल भी छूटना चालू हो गया है। ये अच्छे तरीके से ब्राउन होकर फ्राई हो गई। अब हमें एक टमाटर जो हमने बारीक चॉप करके रखा था वो इसमें ऐड करना है। ये टमाटर को इसमें ऐड करने के बाद अच्छे से चला के जब तक ये टमाटर मेल्ट ना हो जाए और गल ना जाए तब तक इसको इसमें चलाना है। लीजिए हमारे टमाटर भी अच्छे से गल गए हैं और ये मेल्ट भी हो गए। इसे हमने हाई फ्लेम पे ही चलाया है। अब हमारे टमाटर की प्यूरी, जो दो बड़े टमाटर की प्यूरी बनाई थी, वो इसमें ऐड कर देना। इसे भी तब तक फ्राई करना है जब तक इसके आसपास का तेल ना छूटे और ये अच्छे से मिल ना जाए।
देखिए हमारे
हमारे टमाटर की प्यूरी से तेल भी छूट गया है और ये अच्छे से फ्राई भी हो गई है। जब तक इसका तेल ना छूटे तब तक इसे फ्राई करना है। इससे ही ग्रेवी बहुत tasty बनेगी। अब हमें गैस का फ्लेम मीडियम करके इसमें मसाले ऐड करना है। हल्दी पाउडर, काश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर, इसे हमने ऐड कर लिया है। उसके बाद सादी लाल मिर्ची पाउडर, जिससे तीखापन बैलेंस हो जाएगा। अब ऐड करेंगे हम धनिया पाउडर, और थोड़ा सा जीरा पाउडर। इन सब मसालों को भी जब तक पकने जाए तब तक इसको पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम में चलाना है। मसाले अच्छे से इसमें मिल जाएंगे और इसका फ्लेवर अच्छे से छूट जाएगा। पाँच मिनट के लिए इसे ऐसे ही पका लिया था। हमारे मसाले अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। अब हमें इसमें थोड़ा सा बेसन मिलाना है, इसलिए हमने सेम पैन में ही ग्रेवी को वन साइड रख के बेसन भून लिया है। आप चाहे तो अलग पैन भी ले सकते हो। मैंने इसे थोड़ा सा तेल डाल के बेसन को दो मिनट के लिए लो फ्लेम पे चला दिया है। बेसन जैसे अच्छे से भून जाए इसको ग्रेवी में मिक्स कर लेना है। बेसन को दो मिनट फ्राई करने से इसका कच्चापन निकल जाता है। हमने बेसन को ग्रेवी में मिक्स कर लिया है। अब हमारी ग्रेवी थोड़ी गाढ़ी हो गई है, इसमें हमें थोड़ा पानी डाल के फिर चलाना होगा। हमने थोड़ा सा पानी ऐड कर लिया है और इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। आप ग्रेवी की कंसिस्टेंसी के हिसाब से इसमें पानी ऐड कर सकते हैं। अब हमने दो साबुत हरी मिर्ची डाल दी है, इससे फ्लेवर अच्छा आएगा। इसके बाद हमने इसमें आधी से पौन कटोरी के आसपास दूध ऐड किया है। अगर आपके पास दूध नहीं है तो आप स्किप करके पानी भी डाल सकते हैं।
इसके बाद इसमें।
टेस्ट के हिसाब से नमक ऐड करें और थोड़ा सा गरम मसाला ऐड करें। हमारी sev tamatar ki sabji बनके रेडी है। इसमें आप बारीक चॉप किया हुआ हरा धनिया डालें और पाँच मिनट के लिए इसे मीडियम आंच पे पकने दें। हमने इसमें थोड़ी सी सेव भी डाल दी है। बाकी सेव हमें सर्व करते टाइम ऑन टाइम ही डालनी है। पहले से सेव इसमें डाल के रखेंगे तो सेव नरम हो जाएगी। तो जब हम सर्व करेंगे गर्मा गर्म तभी इसमें ऊपर से सेव डालें। तो हमारी sev tamatar ki sabji बनके रेडी है। यकीन मानिए सब्जी बहुत ही ज़्यादा tasty बनती है और बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। इसे हम गर्मा गर्म रोटी के साथ सर्व कर सकते हैं। अगर आपने मेरे channel को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जाके सब्सक्राइब कर लीजिए और ऐसे मज़ेदार रेसिपियों के notification के लिए bell icon को प्रेस करिए। चलिए तब तक खाओ पियो और खुश रहो। Thank you.